संसद में एक बार फिर से आप तमाम महिला कर्मियों को Re-Skilling करके और आप लोगों को मानदेय सहित सरकारी कर्मचारियों के दर्जा को लेकर के जो है मांग उठाई गई है। खबर में प्रूफ के साथ देखिए। हेलो नमस्कार, आप देख रहे हैं वर्ल्ड REPORT। इस वक्त की बड़ी खबर के साथ जुड़ रहे हैं। बता दें जितने भी आशा कार्यकर्ता, आंगनबाड़ी सेविका, आशा फैसिलिटेटर, वैक्सीन कुरियर, ममता दीदी, जीविका दीदी, तमाम महिला कर्मचारियों के साथ साथ एएनएम और एनएचएम के जितने भी कर्मचारी हैं उन सभी के लिए बहुत बड़ी खबर सामने आ रही है। सबसे पहले आप लोगों को बता दें कि आप लोगों को मालूम होगा कि जब कोरोना का समय था उस समय सरकार ने, यानी कि दो साल पहले सरकार ने तमाम आशा कार्यकर्ता, आंगनबाड़ी सेविका को Re-Skilling को लेकर के उन्होंने एक योजना निकाली थी, जिस योजना के तहत उस समय माना गया था कि आप लोग यानी कि कोरोना वॉरियर के साथ साथ आशा कार्यकर्ता, आंगनबाड़ी सेविका ने भी बहुत अच्छे से अपने कामों को निभाया था। कहीं ना कहीं आप लोगों की उत्तरदायित्व बहुत थी और आप लोगों ने भी हाई रिस्क में काम किया है। वैसे वैसे आदमियों के संपर्क में गए जो बहुत गंभीर बीमारी से ग्रसित थे। इस चीज़ को लेकर के सरकार ने Re-Skilling को लेकर के आप लोगों के हितों में जो योजना लाई थी उस पर कहीं ना कहीं काम जो अच्छे तरीका से नहीं हुआ है, उसको लेकर के मंत्री परिषद में यानी कि संसद भवन में फिर से आवाज़ उठी है कि आप लोगों को Re-Skilling करवाते हुए आप लोगों को सरकार उचित वेतन, NPS, mediclaim policy, accidental insurance, सप्ताह में छुट्टी, राष्ट्रीय छुट्टी, प्रोविडेंट फंड यानी ईपीएफओ, ईएसआई, अनुकंपा जैसी फैसिलिटी सहित आप लोगों को रिटायरमेंट 10 लाख करें। क्योंकि जब कोरोना था उस समय आप लोगों की जो भूमिका थी उसको नवाजने का काम डब्ल्यू एच ओ ने भी किया था। इस बात को सरकार झुठला नहीं सकती है, जिसको लेकर के दो साल पुरानी बातों को फिर से संसद में उखाड़ दिया गया है कि सरकार जितने भी आशा कार्यकर्ता, आंगनबाड़ी सेविका, आशा फैसिलिटेटर, वैक्सीन कुरियर, ममता दीदी, जीविका दीदी, तमाम महिला कर्मचारियों के साथ साथ एएनएम और एनएचएम के जितने भी कर्मचारी हैं उन सभी को Re-Skilling करवाते हुए सरकार, अगर आप Re-Skilling कर लेंगे तो आप लोगों को अनुभव ज़्यादा हो जाएगा और आप लोग उन सभी कामों को कर पाएंगे जो सरकार दूसरे किसी भी अधिकारी या फिर कर्मचारी को उसमें नहीं लगाए। फिर आप उनके भी काम को करेंगे तो आपको फिर उचित वेतन इस कमरतोड़ महंगाई में क्यों नहीं मिलना चाहिए। और उसको लेकर के 2019 की जो कमेटी बनाई गई थी उसमें आप लोगों को कम से कम बारह हजार रुपये उसी समय निर्धारित किया गया था। अभी अब पाँच साल बीत चुके हैं तो अभी आप लोगों को कम से कम अभी आप लोगों को अठारह हजार रुपये कम से कम होना चाहिए। छब्बीस हजार रुपये आप लोगों की मांग है, लेकिन अठारह हजार रुपये आप लोगों को मिले, इसको लेकर के संसद में ही नहीं बल्कि पूरे विधानसभा से लेकर के लोकसभा तक इस बात को गूंजने का काम हुआ है।
आप लोगों को बता दें, केंद्र सरकार का साफ तौर पे कहना है, बाल विकास एवं महिला विकास मंत्री स्मृति ईरानी का साफ तौर पे कहना है कि सरकार अगर आयुष्मान कार्ड का तोहफा दे सकती है तो फिर ये तो कुछ भी नहीं है। आपको बता दें, आज की इस खबर में आप लोगों को प्रूफ के साथ दिखाने वाले हैं, तो खबर में बने रहे और सबसे पहले आप लोग प्रूफ देख लीजिए कि संसद में आप लोगों के हितों में क्या कुछ आवाज किए गए हैं। आप लोगों को Re-Skilling को लेकर के सरकार पे तंज कसा गया है और सरकार ने इस बात को माना है और सरकार आप लोगों को Re-Skilling करवाते हुए महीने का अठारह हजार रुपये आप लोगों को NPS, mediclaim policy, accidental insurance, सप्ताह में छुट्टी, राष्ट्रीय छुट्टी, भविष्य निधि, ईएसआई, अनुकंपा जैसी फैसिलिटी जल्द से जल्द प्रोवाइड करेगी। इसको लेकर के जो है हम आपको बता रहे हैं। सबसे पहले आप लोग प्रूफ देख लीजिए, फिर आगे खबर में चल करके बात करेंगे।
धन्यवाद अध्यक्ष जी कि आपने मुझे पूरक प्रश्न पूछने की अनुमति दी। सरकार ने कोविड वॉरियर्स के क्रैश कोर्स की अच्छी योजना बनाई। हमने पिछले दो वर्षों में ये भी देखा है कि कोविड वॉरियर्स के साथ साथ आशा वर्कर्स ने भी अच्छा काम किया है और उनकी संख्या पूरे देश में मुझे लगता है कि 10 लाख से भी ज्यादा है और आज वो सब एडॉक बेसिस पर कार्यरत है और बहुत वर्षों से रेगुलराइजेशन और पे स्केल बढ़े इसके लिए मांग कर रहे, आंदोलन कर रहे। मेरे मंत्री जी से ये प्रश्न है कि इस कोर्स में कितने आशा वर्कर्स ने एनरोल किया और क्या सरकार इस कोर्स के माध्यम से आशा वर्कर्स के लिए एक डेडिकेटेड Re-Skilling या अपस्किलिंग के लिए कोई प्रावधान करेगी क्या जिससे उनको गेनफुल एम्प्लॉयमेंट मिल सके?
अध्यक्ष जी, इसकी <coughs> जो लगभग एक लाख अठारह हजार तीन सौ छियासी ऑन सर्विस ऑन जॉब जो ट्रेन किए उसमें आशा कितने हैं अभी तो तथ्य मेरे पास नहीं है, मैं सदस्य को बता ही दूँगा। लेकिन ये बात सही है, सारे कामों में जो मैन पावर लग रहा है उसकी अपस्किलिंग Re-Skilling की निरंतर आवश्यकता है। भारत सरकार की योजनाएँ उस दिशा में काम कर रही है।
तो जैसा कि आप लोगों ने देखा कि देश में आशा कार्यकर्ताओं की संख्या 10 लाख है और 10 लाख आशा कार्यकर्ताओं को Re-Skilling करवाते हुए सरकार उन तमाम फैसिलिटी से नवाजे, क्योंकि आप लोगों को अनुभव हो जाएगा। और सरकार ने कहा है कि अनुभव के आधार पे ग्रेड पे से जोड़ेंगे, तमाम सुविधा देंगे। तो सरकार जो बात बोली है उस पर सरकार खरी उतरे, इसको लेकर के लगातार हम लोग आप लोगों की आवाज़ को उठाते रहे हैं। और आपको बता दें कि आप लोग भी जानते हैं कि जब से मीडिया ट्रायल आप लोगों के हितों में चलाना शुरू किए हैं तब से आप लोगों को धरना प्रदर्शन आप लोग करें चाहे ना करें, लेकिन आप लोगों के हितों में रोज एक नई फैसला जो है सरकार करने का काम कर रही है। सरकार ने तो स्पष्ट रूप से कह दिया है कि केंद्र सरकार अगर 5 लाख रुपए हर एक आशा कार्यकर्ता इंक्लूडिंग आंगनवाड़ी सेविका को दे सकती है, तो फिर ये जो अठारह हजार रुपये मानदेय है उसमें केंद्र सरकार दस हजार रुपया वहन करेगी, बाकी राज्य सरकार को करना होगा। अब आपको बता दें, जिस राज्य में बीजेपी की सरकार है उस राज्य में तो इस बात को स्मूथली निपटा लिया जाएगा। जैसा कि Bihar हुआ, इसके बाद यूपी हुआ, इसके बाद एमपी हुआ, लगातार राथी राजस्थान हुआ, तो तमाम बहुत सारे ऐसे राज्य हैं जहां पर बीजेपी का कब्जा है, वहां पर तो इस बात को स्मूथली जो है लागू कर दिया जाएगा। लेकिन जहां पर बीजेपी की सरकार नहीं है वहां पर तो केंद्र सरकार अपने तरफ से दस हजार रुपया तो देगी। अब राज्य सरकार आप लोगों को कितना देगी ये देखने वाली बात होगी, क्योंकि आपको बता दे कि केंद्र सरकार दस हजार रुपये सहित आप लोगों को राज्य सरकार 40 परसेंट के तहत आप लोगों को छह हजार रुपया इंक्लूडिंग जो कमीशन होती है और आप लोग जो अपने स्तर से काम करते हैं जिसका इंसेंटिव आप लोगों को मिलता है, जैसे महिला प्रसव में आप लोगों को क्या मिलता है, टीकाकरण में जो आप लोगों को मिलता है, तो उसके हिसाब से वो सब जोड़ करके आठ हजार के करीब जो है एक रेशियो निकाला गया है। तो रेशियो के आप जितना आप आगे काम कीजिएगा उतना उसमें थोड़ा सा ऊपर नीचे होगा, लेकिन अठारह हजार मिनिमम आप लोगों के मानदेय हो, इसको लेकर के जो है लगातार सरकार अपने दिशा से काम कर रही है। और आप लोगों ने भी देखा है कि किस तरह से विधानसभा और लोकसभा सभी में आप लोगों की आवाज को किस तरह से बुलंद किया जा रहा है। तो लगातार इन सभी चीजों के पीछे आप लोगों को बता दें कहीं ना कहीं मीडिया कर्मी जो आप लोगों के हितों में ट्रायल चला रहे हैं वो बहुत कामगार साबित हो रही है। नहीं तो अगर मीडिया चैनल आप लोग के हितों में खड़ा ना हो तो आप लोग लगातार धरना प्रदर्शन आंदोलन करते रह जाएंगे, लेकिन सरकार आप लोगों की सुनेगी नहीं, क्योंकि सरकार की आवाज़, कि आप लोगों की आवाज़ सरकार तक पहुंचने नहीं दिया जाता है। तो जिसको लेकर के लगातार हम आप लोगों से निवेदन करते हैं कि लगातार आप लोग मीडिया चैनलों को सपोर्ट कीजिए, जिससे आप लोगों की आवाज़ को बड़े पैमाने तक उठा करके ले जाए। जितने भी आशा कार्यकर्ता, आंगनबाड़ी सेविका, आशा फैसिलिटेटर, वैक्सीन कुरियर, ममता दीदी, जीविका दीदी, तमाम महिला कर्मचारियों के साथ साथ जितने भी एनएम और एनएचएम के कर्मचारी हैं, उन सभी के मानदेय में 2013 से जो आप लोगों को इंसेंटिव मिलती है उसमें बढ़ोतरी नहीं की गई है, जिसको लेकर के परिवार कल्याण मंत्री जो मनसुख मांडविया हैं उनको भी पत्र लिखा गया था। आप लोगों को पता होगा तो तमाम जानकारी जो है जुड़े हुए सीधे विभाग से आती है, वो जानकारी आप लोगों के साथ साझा करते हैं। और हमने आशा कार्यकर्ता, आंगनबाड़ी सेविका, तमाम महिला कर्मचारियों की आवाज़ को बड़े पैमाने पर लेकर के जाने की बात कर रहे हैं और आपको तमाम विभाग, तमाम मंत्री परिषद, मीडिया ट्रायल सब कुछ कर रहे हैं ताकि आप लोगों के हितों में जल्द से जल्द ऐलान हो जाए। तो लगातार आप लोग बने रहे और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिए, जिससे क्या होगा कि आप लोगों को तमाम अपडेट इस चैनल से मिलता रहेगा। तो चलिए फिर मिलते हैं एक नई खबर में, तब तक के लिए देखते रहिए WORLD REPORT।